अगर आपको याद हो तो आपने ना टेंथ और ट्वेल्थ में अच्छा स्कोर किया है और अभी आप एसएससी की तैयारी कर रहे हो। सीजीएल हो सकता है, सीएचएसएल हो सकता है, सीपीओ हो सकता है या सिलेक्शन फेज हो सकता है, कोई भी एग्जाम हो सकता है। जब आप इसकी तैयारी करते हो ना तो आप थोड़ी थोड़ी ना डिफिकल्टी फेस करते हो। आपको लगता है कि ये paper as compare to tenth और ट्वेल्थ बड़ा है, इवन दो आपने टेंथ और ट्वेल्थ में अच्छा स्कोर किया है। तो मैं ना आपको एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूँ, थोड़ा ध्यान देना और आप रिलेट कर पाओगे इससे। टेंथ या ट्वेल्थ में ना हमारा जो मेन ऑब्जेक्टिव होता था ना वो हमेशा ना बोर्ड होते थे हमारे, कि टेंथ का या ट्वेल्थ का, अगर जैसे मैं सीबीएसई बोर्ड से था तो हमारा एग्जाम मार्च और अप्रैल में होता था, तो हम सॉरी फैब और मार्च में, तो हम उस पर फोकस करते थे। उससे पहले कई सारे यूनिट टेस्ट होते थे, ट्यूशन्स में अलग चल रहा है, स्कूल्स में अलग चल रहे हैं, ठीक है, अदर कहीं और चल रहा है, लेकिन हम ना अपना एक पेस बना के रखते थे। हमारा मेन मोटिव होता था जो बोर्ड्स है उस पर होता था। लेकिन जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करते हो ना तो ये थोड़ा सा ना डिफिकल्ट होता है। देखो डिफिकल्ट कैसा, जैसे आप तैयारी कर रहे हो और आप ना जॉब के लिए बहुत ज़्यादा मतलब भूखा कहते हैं ना वो हो, आपको चाहिए कि कोई भी जॉब लग जाए, जल्दी से जल्दी लग जाए, चाहे क्लर्क लगे, एमटीएस लगे, सीजीएल लगे, सीएचएसएल लगे, बैंक में लगे, बट जल्दी से जल्दी लग जाए। और इसमें ना आप कोई गलती भी नहीं कर रहे हो, इसमें कोई भी गलत बात नहीं है। लेकिन अगर आप एज अ स्ट्रेटेजिकली देखो ना तो आप एक गलती कर रहे हो। गलती क्या कर रहे हो कि आप ना एक साथ सब पे फोकस नहीं कर सकते हो। You have to focus only one thing at a time. एक समय में एक ही चीज पे फोकस करो। फॉर एग्जाम्पल, आप अभी मान लो सीजीएल 2024 की तैयारी कर रहे हो, ये कोई भी एग्जाम के लिए हो सकता है। बीच में ना बहुत सारे एग्जाम्स आएंगे, बीच में बहुत सारे एग्जाम्स आएंगे और मैं खुद बोलूंगा आपको कि सारे एग्जाम्स भरना है, भरना है, क्योंकि वन डे एग्जाम है। वन डे एग्जाम में क्या होता है कि आपको ना प्रेशर हैंडल करना आना चाहिए। तो आप एग्जाम दो और बैठो ताकि आपको ना एक तरह से आइडिया हो कि एग्जाम वाला दिन का क्या प्रेशर होता है। लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि आप सीजीएल 2024 की तैयारी कर रहे हो और अभी आप सिलेक्शन फेज की तैयारी में लग गए, थोड़ी दिन बाद हिंदी ट्रांसलेटर आएगा उसमें लग जाओगे, सीपीओ आएगा सीपीओ में लग गए, सीएचएसएल आया सीएचएसएल में लग गए। देखो आपको पता है कि आप किस पे फोकस कर रहे हो। मान लो आज आपने तैयारी स्टार्ट किया है तो you need at least six to eight months to complete your syllabus. अगर वो नहीं करते और उससे पहले आप पर्टिकुलर किसी एग्जाम पे फोकस करते हो तो कोई फायदा नहीं, कोई भी फायदा नहीं, आप ना एग्जाम्स ही देते रह जाओगे। तो मैं ये वीडियो बनाने का मेरा मेन मोटिव यही है कि बहुत सारे बच्चे ना जो हमारे पेड ग्रुप में भी है, पेड बैच में भी है, वो हमसे पूछ रहे हैं कि सर सिलेक्शन फेज की तैयारी कैसे करूं। भाई साहब आपने सीजीएल 2024 की तैयारी करनी है ना, आप सीजीएल 2024 के लिए बैच लिए हो तो हमारी तैयारी भी उसी के अकॉर्डिंग चलेगी, हमारा जो स्पीड है वो भी उसी के अकॉर्डिंग चलेगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं आपको फॉर्म नहीं भरना है, फॉर्म भरना है, एग्जाम सारे देने हैं बट पर्टिकुलर उस पर फोकस मत करो। हाँ, कोई एक साल से दे रहा है, डेढ़ साल से दे रहा है, वो दे सकता है, वो तैयारी कर सकता है, उसका सिलेबस खत्म है। लेकिन सोचो आप बिगिनर हो और आपको लग रहा है कि तीन महीने बाद आप कोई एग्जाम जाके निकाल दोगे, अरे भाई खेल नहीं है, मतलब बच्चों का खेल नहीं है। थोड़ा सा सीरियस लो इस चीज़ को कि आज मैं इस पे जा रहा हूँ, कल मैं उस पे जा रहा हूँ, परसों मैं रेलवे पे चले जाऊँगा। उससे ना you are just wasting your time, nothing else. आप अपना टाइम वेस्ट कर रहे हो, तो उस चीज़ पे बिल्कुल फोकस मत करो। अगर आप सीपीओ पे टारगेट कर रहे हो तो टारगेट ओनली ऑन सीपीओ, जो मेन है आपका। साथ में जो जो एग्जाम्स आते रहते हैं ना उसको देते रहो। ये बिगिनर्स के लिए है, जो दो दो साल से तैयारी कर रहे हैं उनके लिए तो भैया आप जो भी एग्जाम की तैयारी करोगे आप उसका कर सकते हो, बिकॉज कि आपको ना अलग से कोई सिलेबस पे वर्क नहीं करना है। तो अगर आपको सिलेबस पे वर्क नहीं करना है तो आपका टाइम वैसे ही बच जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान दो। और जो भी लोग 2024 की तैयारी कर रहे हैं या 2025 की तैयारी कर रहे हैं, वो आप हमारे साथ जो हमारा पेड ग्रुप है उसमें भी चले जाओ। मैं उसमें ये चीज़ें बताता रहता हूँ लाइव क्लास में, जो हमारी लाइव कॉल्स होते हैं उसमें मैं आपको बताता रहता हूँ किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, आपके पर्सनल क्वेश्चंस होते हैं उसके आंसर्स करता रहता हूँ। प्लस <clears throat> Maths का कंप्लीट आपको उसमें बैच मिलेगा। Reasoning के लिए जो थोड़ा डिले हो रहा है, मैं अभी मेडिकल लीव पे हूँ, ठीक है, मेरे पाँव में बैंडेड बना, बंधा हुआ है, आई कांट वॉक, मैं दिल्ली आया हुआ हूँ, मेडिकल लीव पे हूँ और डॉक्टर ने मुझे थ्री वीक का रेस्ट दिया है। तो Maths की क्लासेस तो चल रही है, Reasoning का मैं वापस जाके पटना सूट करूँगा, ठीक है। लेकिन देखो एज आई प्रॉमिस्ड आपका Reasoning, Reasoning भी फिनिश किया जाएगा। सीजीएल 2024 हमारा टारगेट है, अगस्त मिड मैंने आप लोगों को टाइम दिया है, तो अगस्त मिड तक आपका सब कुछ फिनिश हो जाएगा। This is my personal promise. एक आध वीक अगर जो हो जाए तो इतना तो एडजस्ट कर लोगे, ठीक है। और अगर अभी भी आप में से कोई बच्चा पेड कोर्स लेना चाहता है, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है। अपने आप को बिल्कुल मत सोचो कि आप लेट हो, बिल्कुल भी लेट नहीं हो। आपके लिए अच्छी बात यह है कि वीडियोस ऑलरेडी अवेलेबल है ऐप पर, आपको डे वन से फॉलो करना है और जिस तरीके से मैं बोलता हूं उसी तरीके से फॉलो करना है। आपको एक दिन होमवर्क करना होता है, एक दिन क्लास वर्क, एक दिन होमवर्क, एक दिन क्लास वर्क। मतलब पहले क्लास वर्क होगा, सेम क्वेश्चन आपको होमवर्क में दिए जाएंगे, वो करो, फिर उसकी वीडियोस देखो अगर जरूरत है तो, नहीं तो आप अगला नेक्स्ट क्लास भी देख सकते हो। इस तरीके से करते हो तो आपको कोई और बुक सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। और एक और चीज़, जितने क्वेश्चंस मैं आपको ऐप पे प्रोवाइड कर रहा हूं वो सफिशिएंट है, ओके। ये पेड वाले बच्चों के लिए है, फ्री वाले बच्चे कोई भी एक बुक ले सकते हैं, पेड वाले बच्चे को कोई बुक लेने की जरूरत नहीं है। दैट क्वेश्चन इज सफिशिएंट. तो थैंक यू सो मच। जो भी एग्जाम दे रहे हो उस पर फोकस करो, बार बार कभी इधर कभी उधर, ठीक है, झूमता रहा, ठीक है, मगर मुझे कहीं ना मिली, ऐसा ही होगा, ठीक है। ये गाना है वैसे, बट ये एक्चुअली में फैक्ट है। तो इन चीज़ों पे आपको फोकस करना है। टारगेट वन, ठीक है, अर्जुन की तरह कहते हैं ना, मैं ऐसी बातें कर नहीं पाता हूँ, बट ठीक है, आपको एक चीज़ पे फोकस करना पड़ेगा। मैं भी वही करता हूँ, हर चीज़ में एक जगह फोकस करो और उस पर काम फिनिश, उस, उसको फिनिश करो, ठीक है। तो इसी पे फोकस करो, देखो आपकी जॉब जरूर लगेगी। थैंक यू सो मच, मिलता हूँ अगले सेशन में। वीडियोज़ आजकल कम आएंगी बिकॉज कि मैं लीव पे हूँ और आ, मुझे ऐसे नहीं, मुझे पढ़ाने वाला वीडियो ज़्यादा अच्छा लगता है, तो एडिशनल वीडियोस मैं थोड़ा कम डालूंगा, लेकिन इस टाइप का बीच बीच में सात दिन दस दिन पंद्रह दिन में डाल देंगे, ताकि आपसे भी ना कनेक्शन बंधा रहे। Thank you so much.